स्क्रीन दिखाई दे रही है सबको?
हाँ सर।
अब देखो, कल हमने क्या पढ़ा था? गोरखाओं की कर व्यवस्था के बारे में पढ़ा था। आज हम बात करेंगे गोरखाओं का जो प्रशासन था। यहाँ पे हेडिंग में मैंने लिखा है गोरखाओं का सैन्य प्रशासन। तुम लोग जो है ये सैन्य शब्द यहाँ से हटा देना, ठीक है? और खाली गोरखाओं का या गोरखों का प्रशासन, ये तुम हेडिंग बना के लिखना, ठीक है? अब मैंने इस, ये माइक किसका चल रहा है? थोड़ा सा म्यूट कर लो इसे।
सर आपकी वॉइस नहीं आ रही। कट कट के आ रही है बहुत।
वॉइस नहीं आ रही है? अच्छा,
सर कुछ बोल सर बोल ही नहीं रहे कुछ कहाँ से आएगी?
अब आ रही है सबको?
यस सर आ रही है।
मोहिनी तुमको आ रही है अब? हेलो,
सर आवाज क्लियर है बट बीच बीच में थोड़ा दिक्कत आ रही है।
हाँ बीच में थोड़ा कभी कभी अगर थोड़ी सी दिक्कत आती है तो थोड़ा वेट कर लो, अगर लंबे समय तक नहीं आती है तो फिर उसके बाद लीव करके फिर दोबारा ज्वाइन कर लेना, ठीक है?
नेटवर्क प्रॉब्लम।
और जहां पर दिक्कत आएगी उस, उसके लिए वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, वो अभी शाम को फिर वीडियो मिल जाएगा तुम्हें एक आध घंटे में।
ओके सर। ठीक है सर, ठीक।
हम्म हम्म। और किसी को कोई दिक्कत है?
No sir.
चलो, तो यहाँ पर आपने जो हेडिंग लिखना है वो ये लिखना है गोरख गोरखों का प्रशासन। मैंने गोरखों का सैन्य प्रशासन यहाँ पर इसलिए लिखा है कि गोरखाओं की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, चाहे वो कुमाऊं में हो चाहे वो गढ़वाल में हो, कहीं भी, ये जो व्यवस्था है ये पूरी की पूरी व्यवस्था जो है वो सेना पर आधारित थी। गोरखाओं की पूरी जो व्यवस्था थी प्रशासन की वो पूरी की पूरी सेना पर आधारित थी और इसी सेना के बल पर ही इन्होंने जो है एक बहुत बड़ा साम्राज्य जो है गोरखाओं ने स्थापित किया था। अगर तुम्हें भारत का मैप याद है तो उत्तराखंड, उत्तराखंड से लगा हुआ अगर पश्चिम की बात करें तो हरियाणा, और उसके बाद उसके उधर साइड को पंजाब है। तो अगर देखा जाए और उधर थोड़ा सा ऊपर की साइड को देखें तो हिमाचल प्रदेश भी है। तो इन्होंने हिमाचल प्रदेश का अधिकांश हिस्सा जो उत्तराखंड से लगा हुआ था, वो हिस्सा भी गोरखाओं ने अपने अधिकार में ले लिया था। ऐसा कहा जाता है कि इनकी जो पश्चिमी जो सीमा थी, वो सीमा महाराजा रणजीत सिंह से मिलती थी। तो महाराजा रणजीत सिंह जो है वो नेपाल के राजा थे। तो नेपाल के राजा के साथ इनकी माइक अनम्यूट कर लो भाई, सॉरी म्यूट कर लो, किसका बज रहा है? मोहिनी, अब तुम्हें आ रही है आवाज? और सौरभ पंत, सौरभ पंत को आवाज आ रही है मेरी? तो ये जो गोरखाओं का
हाँ जी सर आ तो रही है पर कट कट के आ रही है। क्लियर
सभी के साथ, सभी के साथ ऐसा हो रहा है या केवल तुम्हें ही हो रहा है? एक बार बताना सारे बच्चे।
नहीं क्लियर आ रही है।
नहीं सर क्लियर आ रही है।
सर साफ आती है।
क्लियर आ रही है सर।
अच्छा ठीक है। तो मोहिनी तुम्हारे यहाँ या तो नेटवर्क की दिक्कत है, थोड़ा सा नेटवर्क सही कर लो, ठीक है। अब देखो इनका जो साम्राज्य था ये कहाँ तक, आ, पंजाब की सीमा तक लगा हुआ था। तो यानी कि कुमाऊं और गढ़वाल पे तो इन्होंने अधिकार किया ही किया था, इसके अलावा कांगड़ा घाटी और इस क्षेत्र में भी इनका जो है राज्य जो है फैल चुका था।
ठीक है।
और ये जो राज्य में विस्तार इन्होंने किया था वो राज्य में विस्तार इनका जो है इनकी सेना के बल पर हुआ। गोरखा सेना अपने आप में काफी बहादुर होती थी, या गोरखा सैनिक अपने आप में काफी बहादुर होते थे। एक ही सैनिक जो है वो अंग्रेजों के लगभग दस सिपाही पंद्रह सिपाही के बराबर काम कर जाता था। ये बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे तो नहीं होते थे क्योंकि इनको शिक्षा पर और पढ़ने पर इनका कोई ज़्यादा ध्यान नहीं था, लेकिन इनके पास एक ही ताकत थी, वो थी शारीरिक ताकत, जिसकी वजह से इन्होंने अपने साम्राज्य में बहुत बड़ा विस्तार कर लिया था। ठीक है, और साम्राज्य में जो ये विस्तार इन्होंने किया तो इसकी वजह से धीरे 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 क्या हुआ कि इन्होंने अंग्रेजों को भी परेशान करना शुरू कर दिया, या यूँ कह लो कि अंग्रेजों से भी इनका टकराव होना शुरू हो गया। तो इन्होंने क्या काम किया गोरखाओं ने कि गोरखपुर के आसपास के 200 से अधिक गांव जीते, क्योंकि ये भी अपना साम्राज्य विस्तार करना चाह रहे थे और उधर अंग्रेज भी अपना साम्राज्य विस्तार कर रहे थे। अंग्रेज तो दक्षिण भारत से होते हुए उत्तर भारत मतलब तराई तक, और बाद में फिर जो है आ, आपका हिमालय की तलहटी तक भी इनका राज्य हो चुका था अंग्रेज़ों का। तो कहीं ना कहीं इस समय मतलब सन 1804, 1804, 1814 इस समय में जो है अंग्रेज़ों और गोरखाओं के जो राज्य थे उनकी सीमाएँ आपस में टच करने लग गई थी। तो इसकी वजह से इनके बीच में अब टकराव होना जो है वो निश्चित हो गया था। और उधर गोरखाओं ने जो है वो अंग्रेज़ों को एक तरीके से परेशान करना शुरू कर दिया। शुरुआत कहाँ से हुई? गोरखपुर जो उत्तर प्रदेश में है, इसके आसपास के लगभग 200 से अधिक गाँव जो है गोरखाओं ने जीत लिए।
थोड़ी जगह दे दे मुझे तेरे नहीं रह।
अरे बंद कर लो भैया इसे। तो अंग्रेज़ों ने जब गोरखपुर के आसपास के 200 से अधिक गाँव जीते तो इससे क्या हो गया, अंग्रेज़ों में भी कहीं ना कहीं गुस्सा हो गया। और अंग्रेज़ भी इस ताक में थे कि कभी ना कभी जो है इनसे ये गाँव वापस लिए जाएँ। इधर जो है गोरखों पर एक सवाल और बनता है, वो सवाल ये है कि गोरखा जो है वो किस नस्ल के थे? तो गोरखा जो है हिंदू और मंगोलाइट नस्ल के थे, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ये सवाल कई बार एज it is आता भी है। और गोरखाओं के पास, जैसे अंग्रेज़ों के पास तो बंदूकें थी, बहुत तरह के हथियार थे युद्ध लड़ने के लिए, लेकिन गोरखाओं के पास जो मुख्य हथियार था वो था खुकरी। तलवार का एक छोटा रूप होता है खुकरी। और ये जो खुकरी है, ये लोग क्या करते थे, चमड़े की एक म्यान होती थी, उसमें डाल के उसको कमर में बेल्ट में बांधते थे। और इसी खुकरी के ज़रिए जो है ये लोग क्या करते थे, लड़ाई करते थे। और ये जो खुकरी है, इसका निर्माण डोटी में, यानी कि नेपाल में एक नगर था गढ़ी, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। इस गढ़ी नगर में ये लोग क्या करते थे, इस खुकरी का निर्माण करते थे। और यहाँ की एक नेवार जाति थी, ठीक है, ये नेवार जाति के लोग जो है इस खुकरी का निर्माण करते थे, ठीक है। और इस खुकरी को ये लोग कैसे रखते थे, ये क्वेश्चन आता है, कई बार क्वेश्चन आ सकता है कि म्यान किस चीज़ की बनी होती है, तो म्यान जो है वो चमड़े की बनी होती है। तो उस म्यान म्यान कुछ नहीं है, एक कवर टाइप का है, जैसे तलवार रखने का एक कवर होता है, वैसे ही खुकरी रखने का एक कवर होता था। और उस कवर को ये लोग क्या करते थे, बेल्ट में लगा के बाँध के रखते थे। इसके अलावा गोरखा जो है तलवार, छुरी, लमछड़, बंदूक, ढाल, तीर कमान और छोटी छोटी तोपों का भी प्रयोग कई बार कर लेते थे, लेकिन मुख्य हथियार इनका जो है वो क्या था, खुकरी ही था। अब बात करते हैं कि जो गोरखा सैनिक थे या जो गोरखा सेना थी, उसमें कुमाऊनी लोगों को भर्ती किया गया या नहीं किया गया, गढ़वाली लोगों को भर्ती किया गया या नहीं किया गया, तो इन लोगों ने कुमाऊनी और गढ़वाली लोगों को इसमें भर्ती किया।
लेकिन ये सेना जो है एक स्वयंसेवक सेना टाइप की थी। इनको हर समय वेतन नहीं दिया जाता था, जब भी लड़ाई होती थी तो लड़ाई लड़ने के समय इनको वेतन दिया जाता था। और कहीं ना कहीं गोरखा सैनिकों के मुकाबले जो है इन सैनिकों को जो कुमाऊं के थे या गढ़वाल के थे, उनको उतनी ज़्यादा पावर नहीं होती थी, ठीक है। और <coughs> ये जो गोरखा सैनिक थे ये कितने वीर थे या कितने बहादुर थे, इस बात का पता हमें इस बात से भी लगता है कि अभी आप लोग आगे पढ़ोगे, गोरखा आंग्ल गोरखा संघर्ष पढ़ोगे तो वहाँ पे आप लोगों को एक जगह मिलेगी खलंगा, ठीक है। ये खलंगा में एक किला था, यहाँ पर गोरखा सेना जो है वो ठहरी हुई थी। तो <coughs> इस जगह पर अंग्रेजों और गोरखाओं की लड़ाई हुई थी। तो यहाँ गोरखे जो है बहुत ज़्यादा बहादुरी से लड़े थे, जिसकी वजह से अंग्रेजों ने यहाँ पर एक स्तंभ बनाया था। और ये जो स्तंभ है ये गोरखाओं की जो बहादुरी है, उनका जो अच्छा आचरण है और उनकी जो युद्ध कौशल है उसको दर्शाता है, ठीक है। अब देखो गोरखा जो है किस धर्म के थे, तो गोरखा जो है वो मूलतः वैसे तो वो हिंदू धर्म की बहुत सारी रीति रिवाजों को, प्रथाओं को मानते हैं, और ये लोग, कुछ लोग इनमें से जो है वो बौद्ध धर्म के अनुयायी भी होते हैं। लेकिन गोरखाओं और जो कुमाऊं के और गढ़वाल के जो हिंदू थे, इन लोगों के बीच में कभी भी सामाजिक तौर पर एक सामंजस्य नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि ये लोग जो है, इनका जो खान पान है ये कई बार जो है बड़े जानवरों जैसे भैंस का इत्यादि का मांस भी ये खाते थे। इसके अलावा सुअर का मांस जो है ये बहुत ही ज़्यादा चाव से खाते थे। तो इस तरह की कई चीज़ें थी जिसकी वजह से जो है यहाँ का हिंदू समाज जो है गोरखाओं से थोड़ा सा दूरी बना के रहता था। और इसका एक उदाहरण तुम्हें बाद में भी पता चलेगा, जब सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी तो उस समय अंग्रेजों ने क्या किया था, जो गोलियां थी गोलियों पर सील लगाई थी, भैंस की चर्बी की, सॉरी गाय की चर्बी की और सुअर की चर्बी की। तो इसका यहाँ के हिंदुओं ने विरोध किया था, लेकिन इन लोगों ने इसका विरोध नहीं किया, बल्कि ये लोग चाहते थे कि उसमें सुअर और गाय की जो चर्बी यूज हो रही है वो हो। तो इस वजह से जो गोरखा लोग थे और जो कुमाऊं और गढ़वाल का जो हिंदू समुदाय था, उन लोगों के बीच में कभी भी सामाजिक तालमेल नहीं रहा। हालांकि वो लोग हिंदू धर्म की बहुत सारी रीति रिवाजों को, परंपराओं को और यहाँ के तीज त्योहारों को मानते थे, लेकिन परंतु इसके बावजूद भी जो है इनके साथ कोई हमारा सामाजिक तालमेल नहीं था। उस समय की बात कर रहा हूँ।
अब क्या है कि गोरखाओं ने भी, चूँकि ये हिंदू धर्म की बहुत सारी रीति रिवाजों को मानते थे, तो इन्होंने उत्तराखंड में जो पुराने देवस्थल थे, पुराने मंदिर थे, ठीक है, इनको इन्होंने कोई छेड़खानी नहीं की, इनको न तो ध्वस्त किया न इनमें कुछ किया, बल्कि उल्टा इन, इनका क्या किया, पुनर्निर्माण किया। जैसे केदारनाथ धाम का पुनर्निर्माण किया, बद्रीनाथ धाम का पुनर्निर्माण किया, इसके अलावा आपका अल्मोड़ा के जागेश्वर धाम का पुनर्निर्माण किया। तो इस तरह से गोरखा कहीं ना कहीं हिंदू धर्म पर विश्वास तो करते थे, लेकिन जो यहाँ के हिंदू धर्म की जो रीति रिवाज थी, यहाँ का जो खान पान था, उससे जो है ये मैच नहीं खाते थे। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है गोरखा हिंदू और बौद्ध धर्मावलंबी थे, ठीक है। और एक बात और थी कि जब आपने चंद्रवंश पढ़ा था तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था एक अग्रहार भूमि या गूंठ भूमि थी। तो ये भूमि राजा जो है किसी को दान में दे देता था और इस भूमि से जो भी आय होती थी, ये आय जो है वो मंदिरों में प्रयोग होती थी। तो गोरखाओं ने ये गूंठ भूमि की जो परंपरा थी इसको एज it is रखा, तो ये भी एक बड़ी बात है। इसके अलावा गोरखाओं की जो राजभाषा थी वो क्या थी, गोरख्याली थी। और ये जो गोरख्याली है इसके जो शब्द है नेवारी भाषा, हिंदी भाषा और खसकुरी भाषा के ये शब्द हैं जिससे ये गोरख्याली भाषा बनी हुई है। और जैसे हिंदी, हिंदी है, हिंदी की लिपि देवनागरी है और हिंदी भाषा को हम ऐसा मानते हैं कि ये संस्कृत से बनी है, तो वैसे ही ये जो गोरख्याली भाषा है ये भी संस्कृत से बनी है, ऐसा माना जाता है। अब जो नेपाल का जो साहित्य है, जैसे हमारा हिं, यहाँ हिंदुस्तान का जो साहित्य है वो उर्दू भाषा में भी है, हिंदी भाषा में भी है, इसके अलावा पाली भाषा में भी है। तो इसी तरह से नेपाल का जो इतिहास है या साहित्य है वो नेवारी भाषा में उपलब्ध है। ये भी क्वेश्चन कहीं आ सकता है। बहरहाल यहाँ पर ये दो चीज़ें आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। एक तो गोरखाओं की राजभाषा क्या थी, गोरख्याली, और दूसरा जो गोरख्याली है वो संस्कृत से बनी थी, और तीसरा गोरख्याली में नेवारी, हिंदी और खसकुरी के शब्द जो है वो हैं। यह कह सकते हैं कि इन तीन भाषाओं से मिलकर गोरख्याली भाषा बनी हुई है। तो ये तो था गोरखाओं का प्रशासन, ठीक है। और अब हम बात करते हैं आंग्ल गोरखा संघर्ष की। आंग्ल मतलब अंग्रेज, गोरखा मतलब गोरखा। तो इनके बीच में जो संघर्ष हुआ उसकी बात अब हम कर रहे हैं। इनके बीच में जो लड़ाई हुई, हालांकि आज केवल आंग्ल गोरखा संघर्ष का जो कारण था उन्हीं पर हम बात करेंगे, आगे संघर्ष मतलब युद्ध की जो कहानी है वो कल हम पढ़ेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि सन 1790 ईस्वी में क्या हुआ, गोरखाओं ने कुमाऊं पर अधिकार कर लिया था और सन 1804 में गढ़वाल पर जो है गोरखाओं का अधिकार हो गया था।
अब इसके बाद जो है सन 1814 ईस्वी में आंग्ल और गोरखाओं का संघर्ष होता है। कहने का मतलब ये है कि कुमाऊं पर लगभग 24 साल और गढ़वाल पर लगभग लगभग 10 साल इन लोगों ने राज्य किया और उसके बाद जो है गोरखाओं का अंग्रेजों के साथ संघर्ष हो गया। और इस संघर्ष में गोरखा हारे और उसके बाद कुमाऊं, पूरे कुमाऊं पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था और गढ़वाल पर जो है वो टिहरी को छोड़ करके बाकी जो गढ़वाल था उस पर भी अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। तो अब हम बात करते हैं कि जो आंग्ल गोरखा संघर्ष है वो किसकी वजह से हुआ, उसके क्या कारण थे। तो पहला कारण तो ये था कि सन 1804 ईस्वी में जो खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था उसमें राजा प्रद्युमन शाह मारे गए थे और प्रद्युमन शाह के मारे जाने के बाद जब गढ़वाल पर गोरखाओं का अधिकार हो गया तो उनके पुत्र सुदर्शन शाह ने अंग्रेजों से मदद मांगी थी। तो जब सुदर्शन शाह ने अंग्रेजों से मदद मांगी तो अंग्रेजों ने उनकी मदद की। एक तो पहला कारण ये था। दूसरा कारण जो था कि इस समय नेपाल में, इसको यहाँ पर आप प्रधानमंत्री भी बोल सकते हो, सेनापति भी बोल सकते हो, तो नेपाल में उस समय प्रधानमंत्री और सेनापति थे भीमसेन थापा। ये भीमसेन थापा जो है ये उस समय के सेनापतियों में और प्रधानमंत्रियों में सबसे ज़्यादा योग्य माना जाता था और इसने जो है एक विस्तारवादी नीति अपनाई और इस विस्तारवादी नीति के कारण इसने गोरखपुर के आसपास लगभग, यहाँ पर 200 हो गया है, ये 200 नहीं है 20 ही है, लगभग 20 गांवों पर अधिकार किया अंग्रेजों को छेड़ने के लिए। और ये जो काम हुआ था ये सन 1814 ईस्वी के आसपास हुआ था। कौन सा? 200 गांवों पर अधिकार करने वाला। लेकिन सन सत्रह सौ सतासी ईस्वी से ही जो है गोरखाओं ने अंग्रेजों को छेड़ना या अंग्रेजी राज्य के अंदर जाके लूटपाट मचाना, हत्याएं करना और महिलाओं के साथ दुराचार करना, इस तरह की घटनाएं जो है इन लोगों ने यहीं से करनी शुरू कर दी थी। कब से? सन सत्रह सौ सतासी ईस्वी से। ऐसा क्यों? ये मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूँ, क्योंकि इस समय तक ऐसा हो चुका था कि अंग्रेजों का जो राज्य था और जो गोरखाओं का राज्य था उसकी सीमाएं आपस में मिलने लग गई थी। तो जब सीमाएं आपस में मिलती हैं तो उधर नेपाल का राजा भी अपनी या नेपाल का प्रधानमंत्री भी अपनी विस्तारवादी नीति अपनाए हुए था और इधर जो है अंग्रेज भी जो है अपने राज्य का विस्तार करना चाह रहे थे। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो है गोरखाओं ने पहले से शुरुआत कर दी थी अंग्रेजों के राज्य में या अंग्रेजों के अधिकार क्षेत्र में आतंक मचाने की।
इसके अलावा इन्होंने क्या किया, पूर्णिया जो बिहार में है, तिरहुत है, यमुना और सतलज के मध्य का जो क्षेत्र है, मतलब हिमाचल प्रदेश और यमुना के बीच का, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के बीच का जो एरिया है, वहाँ पर भी गोरखाओं ने अधिकार प्राप्त कर लिया। और ये जो विस्तार था, चाहे वो गोरखपुर में हो, जो 200 गांव, सॉरी, दो बीस गांव जीते थे, पूर्णिया बिहार में हो, यहाँ पर जो गांव जीते थे, इन गांवों को जीतने के बाद जो है अंग्रेजों ने ये कहा था कि भैया ये जो नीति आपकी है, ये नीति जो है, जो विस्तारवादी नीति आपकी है, या जो आपने यहाँ पर <coughs> अधिकार किया है इन जगहों पर, चाहे वो पूर्णिया में हो, चाहे वो गोरखपुर में हो, चाहे वो तिरहुत में हो, चाहे वो सतलज और यमुना के बीच का क्षेत्र हो, तो इस क्षेत्र पर जो आपने अधिकार किया ये पूर्णतः अनैतिक है या अनुचित है। ये बात जो है अंग्रेजों ने कही थी, उसका इसका विरोध किया अंग्रेजों ने यहाँ पर। इसके बाद क्या हुआ कि अंग्रेज जो है वो, वो दक्षिण भारत से आए थे, धीरे धीरे दक्षिण भारत से उन्होंने एंट्री की थी और उसके बाद जो है ये तराई तक पहुंच चुके थे। और यहाँ की जो तराई है, जो आज का आपका रुद्रपुर वाला एरिया है या फिर उधम सिंह नगर वाला एरिया है, इधर पंतनगर वाला जो एरिया है, इस एरिया को हम तराई का एरिया कहते हैं। तो इस तराई वाले एरिया पर अंग्रेज कहते थे कि ये हमारा है, और उधर जो है अमर सिंह थापा जो उनका सेनापति था यहाँ भारत में गोरखाओं का, उसने कहा कि ये तराई जो है वो हमारा है। तो अब यहाँ से जो है शक्तियां जो है बहुत ज़्यादा पास हो गई और टकराव जो है निश्चित ही हो गया। फिर एक तात्कालिक कारण भी था, उसी समय जो हुआ था वो कारण जो था वो ये था कि ब्रिटिश शासक ने कहा या ब्रिटिश सरकार ने एक घोषणा की कि जो गोरखा हैं वो बुटवल, बुटवल मतलब यही जो गोरखपुर में 20 गांव जो जीते थे गोरखाओं ने, यहीं पर जो है इसको खाली कर दें और शिवराजपुर पर जो अधिकार इन गोरखाओं ने किया है वो बलात् अधिकार था, कहने का मतलब था कि बलपूर्वक अधिकार किया गया था। तो इसको जो है अगर गोरखा खाली कर दे तो हम लोग जो है गोरखाओं पर आक्रमण नहीं करेंगे। अब थोड़ी सी बात करते हैं, ये गोरखपुर के जो 20 गांव थे, ठीक है, इनकी क्या कहानी थी, इनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या था। तो ये जो गोरखपुर के आसपास के जो 20 गांव थे, यानी कि जो बुटवल था, ये प्रारंभ में क्या था, पालिया के राजा के नियंत्रण में था। मतलब पालिया का राजा जो है वो यहाँ पर राज्य करता था। अब क्या हुआ कि गोरखाओं ने राजा पर आक्रमण किया और उस राजा को बंदी बना करके नेपाल ले गए।
और 1804 में जब गोर गोरखाओं ने पालिया पर अपना अधिकार किया और उसके बाद बुटवल पर भी ज़बरदस्ती इन्होंने क्या कर लिया था, अधिकार कर लिया था। लेकिन उस समय जो बुटवल था 1804 में जब राजा को हराया गया था तो उस समय ये बुटवल जो है अंग्रेज़ों के अधिकार में था। और चूँकि गोरखा ये कह रहे थे कि हमने बुटवल के राजा को हरा दिया है, ये पहले बुटवल के राजा के पास था, इसलिए ये हमारा हो गया। तो इसके बाद जो है गोरखाओं ने क्या किया कि इस पर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया। गोरखाओं ने ये कहा कि भाई नहीं, बुटवल तो हमारा ही है, क्योंकि पहले ये पालिया के राजा के अधिकार में था और अब हमने क्या किया है, इस पर अधिकार कर लिया है या इस राजा को हरा दिया है तो ये हमारे अधिकार क्षेत्र में आ गया। तो ये जो है बहुत पीड़ादायक रहा अंग्रेज़ों के लिए। उसके बाद सन 1814 ईस्वी में जो उस समय गवर्नर जनरल थे लॉर्ड हेस्टिंग, उन्होंने एक आदेश जारी किया और अपनी सेना को कहा कि भाई जिन जिन क्षेत्रों पर गोरखाओं ने अधिकार किया है या जिन जिन क्षेत्रों पर गोरखाओं जो जो क्षेत्र गोरखाओं ने हथियाए हैं, उन क्षेत्रों को दोबारा से अंग्रेज़ जो है या ब्रिटिश सेना जो है वो अपने अधिकार में ले। ये आदेश जो है वो लॉर्ड हेस्टिंग्स ने दिया। अब लास्ट हेस्टिंग्स के इस आदेश को पूरा करने के लिए क्या किया गया, मेजर ब्रेथसॉ को नेपालियों के साथ या गोरखाओं के साथ विवादित क्षेत्रों पर समझौता करने के लिए नियुक्त किया गया। यानी कि इनको ज़िम्मेदारी दी गई कि भाई आप गोरखाओं से बात करो और जो जो एरिया जो है इन लोगों ने कब्जे में कर रखे हैं, उन सभी एरियाओं को आप जो है मुक्त कराने का काम करो और समझौता करो गोरखाओं के साथ किसी भी तरह से। लेकिन गोरखाओं ने जो है समझौता करने से इनकार कर दिया। गोरखाओं ने इनकी बात जो है वो अनसुनी कर दी बिल्कुल। अब क्या हुआ, जब गोरखा जो यहाँ पर यानी कि जो जो भारत में जो जिन जिन क्षेत्रों पर गोरखाओं ने अधिकार किया था, उन क्षेत्रों पर जो भी सेनापति या कोई काम कर रहा था तो उनको अंग्रेज़ों ने बात की, लेकिन उन लोगों ने बात नहीं सुनी। तो इसके बाद अंग्रेज़ों ने क्या किया, नेपाल के राजा को चेतावनी दी कि सारन और बुटवल पर अगर आप लोग खुद नहीं हटोगे तो हम लोग जो है ज़बरदस्ती इन पर अपना अधिकार करेंगे। तो इसके बावजूद जो उनका सेनापति था भीमसेन थापा, इसने जो है अंग्रेज़ों को कोई जवाब नहीं दिया। अब जब यहाँ जो सेनापति इनके थे उन लोगों ने जवाब नहीं दिया, उधर जो प्रधानमंत्री था और मुख्य सेनापति था नेपाल का, उसने भी कोई जवाब नहीं दिया। तो इसके बाद अंग्रेज़ों ने क्या किया, बुटवल पर सन चौदह अठारह सौ चौदह ईस्वी में अधिकार कर लिया।
अब जब इस पर अधिकार कर लिया तो ये बात जो है गोरखाओं से सही नहीं गई। तो इस बात का प्रतिषेध या बदला लेने के लिए 29 मई सन 1814 को अमर सिंह थापा ने क्या किया, इनका एक फौजदार था जिसका नाम था मनराज। तो इसके नेतृत्व में एक टुकड़ी जो है बुटवल भेजी और जो जो ये टुकड़ी वहाँ गई बुटवल, इसने क्या किया कि जो ब्रिटिश पुलिसकर्मी थे, अठारह पुलिसकर्मी मारे, ठीक है, अन्य छह को घायल किया, खूब सारी लूटपाट मचाई और उसके बाद बुटवल को जो है दोबारा अपने अधिकार में ले लिया। अब जो है यहाँ से कहानी बिगड़नी शुरू हो गई, ठीक है। तो इसी के बाद जो है क्या हुआ कि जो गोरखा लोग थे, सॉरी जो अंग्रेज थे, इन्होंने गो, गोरखाओं पर आक्रमण करने की एक तरीके से आगे प्लान बनाया और इसके बाद गोरखाओं ने क्या किया कि अलग-अलग चार जगह या चार लोगों को जिम्मेदारी दी कि भाई आप जो है इनके साथ युद्ध करो, ठीक है। तो इसमें हुआ क्या था कि नवंबर सन 1814 ईस्वी में नेपाल के राजा के विरुद्ध अंग्रेजों ने लड़ाई की घोषणा कर दी और कंपनी ने फिर क्या किया, बाईस हजार सैनिकों की चार टुकड़ियां बनाई। मतलब हर टुकड़ी में आ, किसी टुकड़ी में चार हजार, किसी में ढाई हजार, किसी में ऐसे थे, लेकिन टोटल बाईस हजार सैनिक थे और चार टुकड़ियां बनाई। एक मेजर जनरल मार्ले थे, तो इनको एक हजार सैनिकों के साथ राजधानी काठमांडू भेजा। दूसरे थे major general J S Wood, इसको चार हजार सैनिकों के साथ गोरखपुर भेजा गया। मेजर जनरल जिलेस्पी साढ़े तीन हजार सैनिकों के साथ देहरादून गए और इसके बाद मेजर जनरल आक्टरलोनी जो है वो छह हजार सैनिकों की कमान के साथ गोरखा साम्राज्य के एकदम पश्चिमी भाग पर तैनात किए गए। कहने का मतलब है इनको कांगड़ा घाटी में लगाया गया। तो इस तरह से अब जो है यहाँ पर अंग्रेजों और गोरखाओं के बीच एक युद्ध की शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है। और ये युद्ध में क्या-क्या हुआ और किन-किन जगहों पर युद्ध लड़े गए, ये सब चीज़ें कल हम उत्तराखंड के वाले सेक्शन में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये तो हुआ आज का उत्तराखंड जीके का हिस्सा, ठीक है। मैंने बिल्कुल आपको नोट्स बना के दिए हुए हैं, ठीक है। पीडीएफ अभी आपके मतलब लड़कियों वाले ग्रुप में भी आ जाएगी और लड़कों वाले ग्रुप में भी आ जाएगी, ठीक है। तो आपको एज it is notes बनाने हैं। सिर्फ यहाँ पर जो है जो ये बुटवल है या गोरखपुर के आसपास का जो क्षेत्र है, इसमें जहाँ पर मैंने 200 लिखा है, ये केवल 20 गांव हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात करते हैं आगे किसकी, ज्योग्राफी की।
तो ज्योग्राफी में हम क्या पढ़ रहे थे? वायुमंडल की संरचना पढ़ रहे थे। कल हमने एक समताप मंडल की संरचना को पूरी गहनता से पढ़ा था, ठीक है। और उससे पहले हमने ये पढ़ा था कि वायुमंडल में गैसें होती हैं, धूलकण होते हैं, जलवाष्प होते हैं और इनके कारण क्या-क्या घटनाएँ वायुमंडल में घटती हैं और कौन सी गैस क्यों आवश्यक है और जलवाष्प क्यों आवश्यक है, धूलकण क्यों आवश्यक है, धूलकण नहीं होंगे तो क्या होगा, जलवाष्प नहीं होगी तो क्या होगा। इन सब बातों पर हम कल बात कर चुके हैं। और कल हमने क्षोभ मंडल को भी बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा था, फिर भी एक बार मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। तो हमारा जो वायुमंडल है, इस वायुमंडल को हमने पांच परतों में बांटा हुआ है या पांच लेयर्स में बांटा हुआ है, जिनको हम पांच मंडल भी कहते हैं। और कई वैज्ञानिक ऐसे हैं जिन्होंने केवल चार ही मंडल भी बताए हैं। तो उन वैज्ञानिकों ने क्या किया है, ये जो ओजोन मंडल आपको दिख रहा है और समताप मंडल जो आपको दिख रहा है, इस मंडल को <coughs> एक ही मंडल माना है, तो जिसकी वजह से चार ही मंडल बचेंगे। और बहुत सारे जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने क्या कहा, क्या किया है, वायुमंडल को पूरे पांच मंडलों में बांटा है। अभी जो पांच मंडलों में बांटा गया है, इसको बांटने का आधार क्या है? इसको बांटने का आधार है जैसे जैसे हम धरातल से ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान में या तापमान की जो प्रकृति है उसमें अंतर आता है। तो इसी अंतर के आधार पर जो है इन पांच मंडलों को बांटा गया है। सवाल कई बार आता है कि वायुमंडल को पांच मंडलों में बांटने का आधार क्या है, तो वो है तापमान का ऊर्ध्वाधर वितरण। ऊर्ध्वाधर मतलब वर्टिकल, इंग्लिश वालों के लिए वर्टिकल। जब हम ऊपर की ओर जाते हैं तो ऊर्ध्वाधर होता है यानी कि वर्टिकल होता है। जब हम दाएं से बाएं या बाएं से दाएं जाते हैं इस तरह से, तो ये क्या होता है आपका हॉरिजेंटल होता है यानी कि क्षैतिज होता है, ठीक है। अब इसमें जो सबसे निचली जो परत है, ये परत कहलाती है आपकी क्षोभ मंडल, और इसमें लगभग पिछहत्तर प्रतिशत गैसें पाई जाती हैं या वायुमंडल का जो टोटल द्रव्यमान है उसका पिछहत्तर प्रतिशत द्रव्यमान इसमें पाया जाता है। इसकी औसत ऊंचाई जो है चौदह किलोमीटर है। हालांकि ध्रुवों पर इसकी ऊंचाई केवल आठ किलोमीटर है और भूमध्य रेखा पर इसकी ऊंचाई क्या है, अठारह किलोमीटर के आसपास है। मौसम संबंधी जितनी घटनाएं होती हैं सब यहीं होती हैं। जब हम धरातल से ऊपर की ओर जाते हैं तो क्षोभ मंडल में क्या होता है, तापमान में कमी आती है और ये कमी जो है वो कितनी आती है, साढ़े छः किलो, साढ़े छः डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर। मतलब आप एक किलोमीटर ऊपर जाओगे तो आपको तापमान जो है वो 6.5 डिग्री सेल्सियस कम मिलेगा। अब मौसम से रिलेटेड जितनी भी जितनी भी घटनाएं होती है, चाहे वो बादलों का बनना हो, चाहे वो आपका बिजली का कड़कना हो, कुछ भी जो भी जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो सारी मौसमी घटनाएं जो हैं वो इसी क्षेत्र में होती हैं।
तो ये मौसमी मौसमी जो घटनाएँ हैं वो कहाँ होती हैं? केवल समताप मंडल में होती हैं, सॉरी क्षोभ मंडल में होती हैं। इसके बाद इसके ऊपर की जो परत होती है, अभी इसमें एक और चीज़ है कि जो क्षोभ मंडल है, ठीक है, ये क्या होती है? सबसे निचली परत होती है और सबसे सघन परत होती है, यानी कि इसमें जो वायु होती है वो सबसे ज़्यादा सघन होती है, यानी कि जो गैसों के जो पार्टिकल होते हैं वो बहुत ज़्यादा पास पास होते हैं। पूरे वायुमंडल का पिछहत्तर प्रतिशत द्रव्यमान इसी मंडल में पाया जाता है। जब जब हम ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान में गिरावट आती है और वो कितनी होती है? Six point five degree Celsius पर किलोमीटर। उसके बाद क्या होता है कि इसकी जो दूसरी विशेषता है वो क्या है कि जलवायु विज्ञान की दृष्टि से ये मंडल जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है या बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि जलवाष्प और धूल जो है वो सबसे ज़्यादा इसी मंडल में पाई जाती है। जो जलवाष्प है, ठीक है, वो क्या करती है? वो ऊष्मा का अवशोषण करती है या जो आपका पार्थिव विकिरण है उसका अवशोषण करती है। और जो धूल कण होते हैं वो संघनन नाभिक के रूप में काम करते हैं, यानी कि इन्हीं की वजह से क्या बनते हैं? बादल बनते हैं। तो ये दोनों चीजें इस मंडल में हैं, इसी की वजह से क्या होता है, यहाँ पर वायुमंडलीय घटनाएँ होती हैं। वायुमंडलीय घटनाएँ क्या होती हैं? वो बादल का गरजना, बिजली का कड़कना, वर्षा होना, हिमपात होना, ओस का गिरना, कोहरा होना, चक्रवात का आना, तूफान का आना और आपका जो ओलावृष्टि होती है, ये सब चीज़ें इसी मंडल में होती हैं। अब इसको एक हम समूहन मंडल भी कहते हैं, इसका एक दूसरा नाम है समूहन मंडल। आप जब हेडिंग लिखोगे तो हेडिंग के बगल में समता शोभ मंडल और ब्रैकेट में समूहन मंडल भी लिख लेना। तो समूहन मंडल क्यों कहते हैं? समूहन मंडल इसलिए कहते हैं कि अभी आपने पढ़ा कि शोभ मंडल में जब जब मान लो ये धरातल है और धरातल से जब ऊपर की ओर को जाएंगे तो यहाँ तापमान कम होता है। तापमान कम होने का मतलब क्या हुआ कि धरातल से जितना ऊपर हम जाता जाते जाएंगे वहाँ गैस जो है उतनी ही ठंडी होगी या हवा उतनी ही ज़्यादा ठंडी होगी। और धरातल पर तापमान ज़्यादा होता है, तो जब धरातल पर तापमान ज़्यादा होता है तो क्या होता है कि हवाएं जो है वो गर्म हो जाती हैं और जो गर्म हवा होती है वो क्या होती है, इस तरह से पार्थिव विकिरण के रूप में ऊपर उठती है और इसका स्थान लेने के लिए ऊपर से जो ठंडी हवाएं हैं वो क्या होती हैं, नीचे आती हैं। तो ये जो ठंडी हवाएं नीचे आती हैं और गर्म हवा या पार्थिव विकिरण जो ऊपर की ओर को जाता है, तो इसकी वजह से यहाँ पर हवा का आना और जाना, ऊपर की ओर जाना, ऊपर से नीचे की ओर आना, इस तरह का चक्र चलता रहता है। इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, संवहन मंडल कहते हैं। और ये जो चक्र होता है, हवाओं का नीचे की ओर आना और गर्म हवाओं का ऊपर की ओर जाना, इसी को हम क्या कहते हैं, संवहन धाराएं कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं किसकी, इस मंडल की एक और खास बात की। तो देखो यहाँ पर ये पृथ्वी है, उतना प्रॉपर गोला नहीं बन पाया है, ठीक है, डायग्राम आप लोग भी बना लेना। तो विषुवत रेखा पर मान लो जो पृथ्वी के बीचों बीच जो रेखा जाती है, वहां पर उसके ठीक ऊपर मैं जो है उड़ान भरना शुरू करूं तो लगभग 18 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक जो है इस तरह की घटनाएं होती हैं कि आप ऊपर की तरफ बढ़ते रहोगे तो तापमान में कमी आती रहेगी, यहाँ बादल भी बन रहे होंगे। लेकिन ध्रुवों पर क्या होता है कि अगर आप उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव से के ठीक ऊपर उड़ोगे तो वहां पर क्या होगा कि केवल 10 किलोमीटर तक ही आपको ये घटनाएं दिखाई देंगी। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि भूमध्य रेखा पर तापमान हमेशा ज़्यादा होता है। तो जस्ट सपोज कि विषुवत रेखा के ऊपर मैं जा रहा हूँ, विषुवत रेखा जहाँ पर है पृथ्वी में, ठीक उसके ऊपर मैं अलग अलग ऊंचाई पर जाता हूँ, तो मान लो भूमध्य रेखा पर 30 डिग्री सेल्सियस तापमान था, थोड़ा ऊपर जाके 25 होगा, फिर 20 होगा, फिर 10 होगा, फिर पंद्रह, पंद्रह होगा, 10 होगा, फिर 0 होगा। और ध्रुवों पर ऑलरेडी टेम्परेचर जो है 0 होता है। तो धीरे धीरे जब हम ऊपर जाएंगे तो क्या होगा, टेम्परेचर माइनस की तरफ बढ़ेगा। अब यहाँ भी क्या होगा, 0 से जब हम थोड़ा सा ऊपर की ओर जाएंगे तो 18 किलोमीटर की ऊंचाई तक ये जो तापमान है ये माइनस में रहेगा। तो 0 से माइनस में पहुंचना और यहाँ भी 0 से माइनस में पहुंचना, तो ये जो गैप है, क्योंकि तापमान में क्या होगा, हर किलोमीटर में सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री की कमी आएगी। तो अगर हम बात करें तो यहाँ कम ऊंचाई में ही क्या हो जाएगा, ध्रुवों पर कम ऊंचाई पर ही तापमान जो है कम हो जाएगा और विषुवत रेखा पर ज्यादा ऊंचाई पर जाना पड़ेगा, तब जाके तापमान क्या होगा, माइनस में होगा। कम होने, कम होने का मतलब यहाँ पर माइनस में जाएगा। यहाँ बहुत कम ऊंचाई पार करने के बाद ही माइनस में पहुंच जाएगा और यहाँ जो है ज्यादा ऊंचाई पार करनी पड़ेगी तब जाके जो है क्या होगा, तापमान माइनस में होगा। इसीलिए विषुवत रेखा पर जो समताप मंडल है, सॉरी जो क्षोभ मंडल है उसकी ऊंचाई ज्यादा होती है और जो समताप मंडल होता है उसकी ऊंचाई कम होती है। लेकिन अगर आप औसत देखोगे तो औसत लगभग 14 किलोमीटर का होता है। अब समताप मंडल और क्षोभ मंडल के बीच में देखो, क्षोभ मंडल इसके क्षोभ मंडल के ऊपर जो है वो क्या है, समताप मंडल है। देखो ये क्षोभ मंडल है, इसके ऊपर समताप मंडल है, इसके बीच में एक रेखा है, यानी कि एक संक्रमण पेटी है ये। <coughs> और जो ये संक्रमण पेटी है, इस संक्रमण पेटी को हम क्या कहते हैं, इस संक्रमण पेटी को हम कहते हैं, एक सेकेंड।
क्षोभ मंडल सीमा। तो ये क्षोभ मंडल सीमा ऐसा नहीं है कि एक रेखा के बराबर पतली है, इसकी भी कुछ न कुछ ऊंचाई होती है। मान लो कि इसकी ऊंचाई एक किलोमीटर है, हकीकत में कुछ और भी हो सकती है, 500 मीटर भी हो सकती है। तो इस क्षेत्र में अगर आप नीचे वाले रेखा से या नीचे वाली जो आ, क्या कहते हैं संक्रमण क्षेत्र के निचले वाले हिस्से से ऊपर वाले हिस्से में जब आप जाओगे तो उस बीच में आप चाहे दो मीटर ऊपर जाओ, चाहे चार मीटर ऊपर जाओ, चाहे एक किलोमीटर ऊपर जाओ, वहाँ पर जो है क्षोभ मंडल की विशेषताएँ नहीं पाई जाएँगी। न तो तापमान में कमी होगी, न वहाँ बादल मिलेंगे, न वहाँ जलवाष्प मिलेगी और न ही वहाँ धूल कण मिलेंगे। और क्षोभ मंडल सीमा में ऊंचाई के साथ साथ तापमान कमी नहीं होती, ये मैं आपको बता चुका हूँ। इसके बाद क्या है, अगला मंडल आता है समताप मंडल। तो ये जो क्षोभ मंडल है वो धरती से लगभग चौदह किलोमीटर की ऊंचाई तक था और आपका जो समताप मंडल है वो चौदह किलोमीटर की ऊंचाई से लेकर तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक इसका विस्तार है। अब इसमें क्या होता है, देखो ये मान लो कि ये चौदह किलोमीटर की ये वाली जो लाइन है यहाँ पर आप चौदह किलोमीटर लिख लेना और यहाँ पे तीस किलोमीटर लिख लेना। तो इसके निचले वाले हिस्से में मैं अलग अलग जगह पर अलग अलग बिंदुओं पर जाता हूँ और तापमान नापता हूँ तो समान होगा। लेकिन ऊपरी हिस्से में क्या होता है कि जब हम ऊंचाई के साथ साथ जो है तापमान में वृद्धि होती है, यहाँ से ऊपर जाओगे तो तापमान धीरे धीरे आपको बढ़ता हुआ मिलेगा। ठीक है। अच्छा, समताप मंडल में क्या है, धूल और जलवाष्प के कण नहीं होते हैं, इसलिए यहाँ बादल नहीं बनते। हमारे यहाँ जो जो भी जहाज उड़ते हैं, ठीक है, वो सारे के सारे इसी समताप मंडल में उड़ते हैं। ठीक है, वैसे ही जैसे आप कभी भी जहाजों में जब जाते हैं तो क्या होगा, आपको बादल नीचे दिखाई देंगे। रीजन यही है कि ये जो बादल आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं वो इसलिए दिखाई दे रहे हैं क्योंकि जो मौसमी घटनाएँ होती है, बादल बनने की जो घटना होती है वो केवल क्षोभ मंडल में होती है। किसी का माइक वो अनम्यूट है भाई, म्यूट कर लो उसको। ठीक है, तो ऊपर जो है एक तो मौसमी घटनाएँ नहीं होती, दूसरा वहाँ जो है वातावरण बिल्कुल साफ रहता है। ठीक है, तो वायुयान चलाने में भी आसानी होती है, इसीलिए जहाज जो है इसी मंडल में चलते हैं। ठीक है, तो यहाँ जलवाष्प नहीं है, धूल के कण नहीं है, तो क्या होगा यहाँ पर मौसमी घटनाएँ भी नहीं होंगी। लेकिन यहाँ कुछ मतलब ए, एक तरीके के विशेष तरह के बादल यहाँ बनते हैं जिनको हम कहते हैं मुक्ताभ मेघ। ये नाम आपको याद रखना है। समताप मंडल में एक विशेष प्रकार के बादल बनते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, मुक्ताभ मेघ कहते हैं। ठीक है, ये बादल वर्षा नहीं कराते हैं। ठीक है, और ये जस्ट एक आप समझ लीजिए कि एक बहुत ही आ, कम डेंसिटी वाला बादल होता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, मुक्ताभ मेघ कहते हैं। अब जैसे वहाँ पर क्या था, समताप मंडल की ऊंचाई जो है विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर और ध्रुवों पर क्या थी, 8 किलोमीटर थी क्षोभ मंडल की। वैसे ही समताप मंडल की ऊंचाई भी जो है वो इसकी जो मोटाई है, ऊंचाई तो खैर दोनों पर यहाँ बराबर रहती है, लेकिन जो मोटाई है वो अलग अलग जगह पर अलग अलग होती है। देखो विषुवत रेखा पर 18 से 30 के बीच में है और ध्रुवों पर 18 से सॉरी 8 से 30 के बीच में है। मतलब अगर हम ध्रुवों पर देखेंगे तो समताप मंडल की ऊंचाई 22 किलोमीटर होगी और यहाँ देखेंगे तो 12 किलोमीटर होगी, ठीक है। और एक और चीज है, समान ऊंचाई पर मान लो कि विषुवत रेखा पर 18 किलो 19 किलोमीटर की ऊंचाई पर मैं उड़ता हूँ और 19 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ते हुए यहाँ से मैं इस तरह से यहाँ पहुँचता हूँ, ध्रुवों पर पहुँचता हूँ, तो तापमान में मुझे हमेशा क्या मिलती है, वृद्धि मिलती है, ठीक है। ऐसा इसलिए होता है, देखो माना ये क्वेश्चन कई बार आता है, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन समझना कि समताप मंडल के अंदर अगर मैं समान ऊंचाई पर उड़ता हूँ और विषुवत रेखा से कहाँ जाता हूँ, ध्रुवों की ओर जाता हूँ, तो मुझे हमेशा तापमान क्या मिलेगा, बढ़ा हुआ मिलेगा, ज्यादा तापमान मिलेगा। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि देखो कि विषुवत रेखा पर 30 डिग्री सेल्सियस से मैं चलना शुरू हुआ, 25 हुआ, 20 हुआ, 15 हुआ, 10 हुआ, 18 हुआ, सॉरी 5 हुआ, और 18 किलोमीटर की ऊंचाई पर जाते जाते ये जो तापमान है वो माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस हो गया। मान लो, एक मैं आपको एज्यूम करके वैल्यू बता रहा हूँ, हकीकत में ये माइनस फोर्टी भी हो सकता है, माइनस सिक्सटी भी हो सकता है। अच्छा, अब यही चीज़ अगर हम करते हैं विषुवत ध्रुवों पर, तो ध्रुवों पर मैंने आपको बताया था कि ऑलरेडी टेम्परेचर जीरो डिग्री होता है, और जब हम आठ किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुँचते हैं तो उस समय टेम्परेचर वहाँ पे क्या होगा, माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस होगा। तो ये आठ किलोमीटर ऊंचाई पर अगर ध्रुवों के ऊपर हम देखें तो माइनस थर्टी टेम्परेचर है, और अगर हम विषुवत रेखा के ऊपर 18 किलोमीटर की ऊंचाई पर देखें तो टेम्परेचर कितना है, माइनस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस है। तो माइनस थर्टी बड़ा होता है या माइनस फिफ्टी बड़ा होता है, माइनस थर्टी बड़ा होता है। तो इसीलिए जब हम समान ऊंचाई पर उड़ेंगे तो क्या होगा कि समताप मंडल में अगर हम ध्रुव विषुवत रेखा से समान ऊंचाई पर उड़ान भरते हुए आ, हम पहुँचे ध्रुवों पर, तो क्या होगा, तापमान बढ़ा हुआ नजर आएगा हमें। अब समताप मंडल के ऊपर जो संक्रमण पेटी पाई जाती है उसे हम क्या कहते हैं, समताप मंडल सीमा, या फिर आ, हाँ मोहित बोलो।
सर ये तो जो आप सम, ये विषुवत रेखा है ना
हम्म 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 हम्म।
तो सर अगर हम वहाँ पे अगर 18 किलोमीटर की ऊंचा ऊंचाई से उड़ रहे हैं तो हम यहाँ पे आठ किलोमीटर की ऊंचाई पे आ रहे हैं ना समान ऊंचाई कहाँ है फिर?
नहीं नहीं, मैंने ये बताया कि जो समताप मंडल की जो सीमा है, सॉरी क्षोभ मंडल की जो सीमा है, वहाँ पर आ, अगर हम ध्रुवों पर की बात करें, देखो ये डायग्राम है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर मैंने बताया, ये मान रखा है मैंने कि यहाँ पे माइनस थर्टी डिग्री टेम्परेचर होगा, है ना।
हम्म।
माइक अनम्यूट करो।
जी जी हाँ सर।
यहाँ पर माइनस थर्टी डिग्री मैंने मान रखा है और यहाँ पे मैंने माइनस फिफ्टी मान रखा है।
जी
अब इसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर तो तापमान घटना बढ़ना नहीं है ना,
जी। हाँ हाँ सर।
तो ये यहाँ से यहाँ तक कितना रहेगा, निचले परत की बात कर रहा हूँ, समताप मंडल के निचले परत में यहाँ से यहाँ तक कितना रहेगा, माइनस थर्टी ही रहेगा।
जी जी जी।
और ये यहाँ से यहाँ तक कितना रहेगा, माइनस फिफ्टी रहेगा।
हाँ।
तो आप समान ऊंचाई पर जाओगे तो माइनस फिफ्टी से माइनस थर्टी की ओर जाओगे।
हम्म। जी सर जी।
समझ आया अब?
जी सर समझ गए समझ गए।
हम्म। और किसी को कोई दिक्कत है बता दो भाई, किसी को कोई दिक्कत है और इसमें समझ में नहीं आया यहाँ पे, और बताना है किसी को?
सर ये ध्रुव की ऊंचाई कहीं पर आठ है और एक चित्र में दस भी लिखी है ऊपर।
दस लिखी है, कहाँ पे लिखी है दस? अच्छा ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है, इसको आठ मत मानो, इसको दस ही मानो, है ना।
सर यहाँ पे दस। जी।
ठीक है, ये आठ मैंने गलती से बोल दिया, इसको दस मान लेना, ठीक है, यहाँ पर दस कर लेना। और किसी को कोई दिक्कत है? चलो आगे बढ़ूं। तो समताप मंडल के ऊपर जो है <clears throat> इसके ऊपर भी देखो, जब हम समताप मंडल से ओजोन मंडल में जाएंगे तो यहाँ भी बीच में एक रेखा है छोटी सी, हमने तो डायग्राम बनाया है, एक पतली रेखा डाल दी है, लेकिन ये इतना पतला क्षेत्र नहीं होता है, ये भी क्या होगा, लगभग 500 मीटर या एक किलोमीटर ऊंचा क्षेत्र होगा, ठीक है। तो इसको आप क्या बोलते हैं, स्टेपोपॉज बोलते हैं, स्ट्रेपो स्ट्रे, स्ट्रेट्रोपॉज बोलते हैं, ठीक है। और ये जो स्ट्रेट्रोपॉज होता है, ठीक है, आ, इसमें इसको जैसे ही हम पार करेंगे तो क्या होगा, हमें ओजोन मंडल मिलेगी। अब ये जो ओजोन मंडल है ये कई बार समताप मंडल में भी हम इसको मानते हैं और कई बार इसको हम क्या करते हैं, अलग से ओजोन मंडल भी मानते हैं। अब देखो निचले परत में क्या है, तापमान में वृद्धि नहीं हो रही है, किसमें, समताप मंडल में। ऊपरी परत में तापमान में वृद्धि संभव है, ठीक है, बढ़ती है।
ऐसा इसलिए होता है कि इसके ऊपर जो है इस तरह से एक ओजोन मंडल है, जो ये नीला नीला आपको दिख रहा है। ये ओजोन मंडल क्या करती है या ओजोन क्या करती है? ओजोन जो है पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करती है आंशिक, और उतना ही पराबैंगनी प्रकाश या पराबैंगनी किरणें पृथ्वी पर पहुँचने देती है जितना कि हमारी पृथ्वी को गर्म करने के लिए आवश्यक होते हैं। अब अगर ये अवशोषण कर रही है ये वाली परत, तो यही परत गर्म होगी। अब हमेशा जो है ऊष्मा क्या होती है, गर्म स्थान से ठंडे स्थान की ओर को जाती है। तो यहाँ से जो ये ऊष्मा है यहाँ की ओर संचरण करती है, इसलिए समताप मंडल के ऊपरी वाले हिस्से में तापमान की वृद्धि होती है। और अदरवाइज जो है अगर इसके ऊपर ओजोन मंडल नहीं होता तो ये ऊपरी परत में भी तापमान में वृद्धि नहीं होती। ठीक है, अब आ, हाँ ठीक है, इसे क्या कहते हैं, स्ट्रेप स्ट्रेटोपॉज कहते हैं। और इसके ऊपर जो है ओजोन मंडल है, इसे हम कई बार क्या कहते हैं, मध्य मंडल भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मध्य मंडल भी कहते हैं। अब इसे हम मध्य मंडल क्यों कहते हैं? देखो टोटल पाँच मंडल हैं, इससे नीचे दो मंडल हो चुके हैं। कौन कौन से? एक शोभ मंडल और एक समताप मंडल। तो शोभ मंडल और समताप मंडल और दो नीचे हो चुके हैं, ठीक है, और दो इसके ऊपर भी होंगे, ठीक है, एक आयन मंडल होगा और एक बहिर्मंडल होगा, तो इसीलिए इसको मध्य मंडल भी कहते हैं। इसका जो विस्तार है वो 30 किलोमीटर की ऊंचाई से लेकर 60 किलोमीटर की ऊंचाई तक है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा भी है, कुछ वैज्ञानिक इसे समताप मंडल का ही हिस्सा भी मानते हैं। और सौरिक पराबैंगनी विकिरण का ये आंशिक अवशोषण करती है और इसी कारण इस मंडल में ऊंचाई के साथ साथ तापमान भी बढ़ता है, ये आपको पता है पहले से ही, ठीक है। अब ये जो तापमान बढ़ रहा है, ये तापमान किस गति से बढ़ता है या किस रेट से बढ़ता है, तो उसका रेट है फाइव डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर। जैसे अभी आपने देखा कि जो शोभ मंडल था वहां पर जो सामान्य ताप ह्रास दर था, वहां तापमान कम हो रहा था और कितना हो रहा था, छह दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर की दर से कम हो रहा था। और ओजोन मंडल में ये तापमान जो कम हो रहा है, सॉरी बढ़ रहा है, वो कितने की गति से, कितनी किस रेट से बढ़ रहा है, पाँच डिग्री सेल्सियस पर किलोमीटर। मतलब एक किलोमीटर आप ऊपर जाओगे ओजोन मंडल में तो धीरे धीरे क्या होगा कि पाँच डिग्री सेल्सियस जो है तापमान आपका बढ़ेगा एक किलोमीटर की ऊंचाई पार करने पर। फिर आप एक किलोमीटर और ऊपर जाओगे तो पाँच डिग्री और बढ़ जाएगा, इस तरह से बढ़ता रहेगा। और ओजोन मंडल का अधिकतम तापमान जो है वो धरातल के तापमान से थोड़ा ही ज्यादा होता है। अब ऐसा क्यों कि ओजोन मंडल का जो तापमान है वो आ, आपका धरातल के तापमान से ही थोड़ा ज्यादा क्यों होता है? तो थोड़ा सा ये भी देख लो कि भाई अभी आपने ये देखा था कि यहाँ जो तापमान है, मैं कहाँ कहाँ के तापमान की बात कर रहा हूँ, ये धरातल है, ये धरातल है, और यहाँ पर जो तापमान है और यहाँ पर जो तापमान है, इन तापमानों को मैं क्या कर रहा हूँ, कंपेयर कर रहा हूँ, और ये कह रहा हूँ कि यहाँ का तापमान और यहाँ का तापमान, ये वाला जो तापमान है, ठीक है, मतलब ओजोन मंडल के ऊपरी हिस्से का जो तापमान है वो इस धरातल के तापमान से थोड़ा ही ज्यादा होगा। ऐसा इसलिए कि जब मैं यहाँ से यहाँ गया तो तापमान में कमी हुई, तापमान माइनस में रहा। समताप मंडल में तापमान क्या रहा, माइनस में ही रहा, ठीक है, क्योंकि यहाँ तो तापमान में कोई परिवर्तन हुआ नहीं। इसके बाद हमने क्या किया, हम इससे ऊपर गए तो तापमान माइनस से क्या होना शुरू हुआ, प्लस होना शुरू हुआ, ठीक है। तो अब जब यहाँ से तापमान जो है वो माइनस से धीरे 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 प्लस होना शुरू हुआ तो ये तापमान लगभग उतना ही पहुँचता है जितना यहाँ पृथ्वी के धरातल पर था, या इससे थोड़ा सा ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता है यहाँ पर तापमान, ठीक है। तो ये एक बहुत समझने वाली बात थी ये, ठीक है। अब आगे बात करते हैं थोड़ा सा। तो जब हम इस परत से ऊपरी हिस्से में जब हम जाएंगे तो क्या होगा, यहाँ से ऊपर एक परत आएगी जिसको हम क्या कहते हैं, आयन मंडल कहते हैं। तो आयन मंडल में क्या होता है, आयन मंडल जो है 60 किलोमीटर से लेके 40 किलोमीटर की एक परत है, एक पूरी रेंज है जहाँ जिसे हम आयन मंडल कहते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें भी पहले 20 किलोमीटर की जो रेंज है 60 से 80 किलोमीटर तक, वहां तक तापमान में गिरावट आती है, और उसके बाद जो है 80 किलोमीटर से ऊपर जाने पर क्या होता है, तापमान में वृद्धि होती है। तो ये आयन मंडल है। और यहाँ पर जो है, चूंकि यहाँ तक पहुँचते पहुँचते क्या होता है कि पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो भी कम हो जाता है, और यहाँ पर बहुत कम मात्रा में गैस पाई जाती है, लगभग पाँच परसेंट के आसपास आप मान लो। तो वो जो पाँच परसेंट भी नहीं, उससे कम। तो ये जो पाँच प्रतिशत से कम गैस पाई जा रही है, तो यानी कि इसका द्रव्यमान भी कम होगा, द्रव्यमान कम होगा, ऊपर से गुरुत्वाकर्षण बल कम है, तो इसका जो भार होगा वो भी क्या होगा, कम होगा। और भार कम होने की वजह से यहाँ पर वायु दाब भी क्या होता है, बहुत कम होता है, लगभग 0.35 मिली बार होता है यहाँ पर वायु दाब। और चूंकि ऊपर से क्या हो रहा है, सौरिक विकिरण आ रहा है, तो यहाँ पर वायुदाब भी कम है, तो जो वायु है या जो गैसें हैं वो क्या हो जाती हैं, आयनित हो जाती हैं, इनसे इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं और ये आयन का रूप ले लेते हैं।
ठीक है। और इसको हमने सात परतों में बांटा हुआ है, उनके नाम आप यहाँ पे नीचे लिख लेना, कल भी मैंने आपको बताया है, ठीक है, वो लिख लेना आप। इसके बाद आता है बहिर्मंडल, जिसको हम बोलते हैं एक्सोस्फीयर, ठीक है। तो यहाँ केवल हल्की गैसें पाई जाती हैं, हाइड्रोजन और हीलियम, और इसकी जो, इसका जो विस्तार है वो चार हजार चार सौ किलोमीटर से एक हजार किलोमीटर के बीच में है, और यहाँ गैसें बहुत ज़्यादा विरल हो जाती हैं, ठीक है। इसके ऊपर भी थोड़ा बहुत गैसें पाई जाती हैं, पर वो मतलब zero point zero zero one percent के आसपास आप समझ लो, ठीक है, उतनी ही गैसें पाई जाती है, तो इसलिए हम इसको उससे ऊपर हम जो है उसको हम कंसीडर नहीं करते। तो पृथ्वी के धरातल से लगभग एक हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई तक जो है हमारा वायुमंडल का विस्तार है, और उस वायुमंडल में टोटल पांच लेयर पाई जाती हैं, और कई वैज्ञानिकों के अनुसार ये जो लेयर हैं ये केवल कितनी है, चार ही हैं, ठीक है। तो ये समझता हूँ कि मैं समझता हूँ कि इतना समझ में आया होगा सबका। सारे लोग माइक अनम्यूट करके बताओ।
Yes sir. जी सर।
यस सर, आ गया।
ठीक है, कल्पना के समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है। अच्छा, और कौन कौन मानव भानुप्रिया है आज क्लास में?
यस सर आ गया।
अच्छा, भूमिका मनराल।
भूमि नहीं है।
अच्छा, क्या बात, तू पराठे खाया कर रोज घर में?
है क्या? <laughs> हम्म खाए थे।
आवाज इतनी कम आए, खाए थे?
हम्म।
अच्छा, ठीक हो गया। और मिस्टर आनंद सिंह, समझ में आ रहा है? अम्मा है, अम्मा आज क्लास में?
सर।
समझ समझ में आ रहा है?
हाँ सर।
ठीक है। स्वाति समझ में आ रहा है? ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब जो है कल मैं मुझसे तुम लोग कह रहे थे कि सर रीजनिंग में आ, ये वाला जो चैप्टर है वो समझ में नहीं आया है ना। ये वही चैप्टर है जो मैंने पहले आपको एक दिन कराया था बीच में, ठीक है। अगर समझ में नहीं आया तो मैं आज इसे दोबारा बता देता हूँ, कल मैं दूसरा चैप्टर आपको बताऊंगा, ठीक है। कल छुट्टी रहेगी, ठीक है, कल संडे है, ठीक है। और परसों हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है?
नहीं सर।
ठीक है, ठीक हो गया।
नहीं सर सर।
मजे आ गए तुम्हारे? पढ़ाई कम करनी पड़ रही होगी आजकल घर में, लेकिन अब आ, क्या कहते हैं, मेरा काम बढ़ चुका है, मुझे पहले दो घंटे तीन घंटे तो लिखना पड़ रहा है। तो ये वाला सवाल बताऊं रीजनिंग के?
मोहिनी,
हाँ जी सर बता दीजिए। हाँ जी सर।
ये तो बहुत आसान है, तुम्हारे समझ में क्या नहीं आया इसमें?
सर मैं आगे क्वेश्चन कर रही थी मुझे वो समझ ही नहीं आ रही थी कि मतलब कौन कहाँ है कैसे मुझे वो समझ नहीं आया करना कैसे।
इतना बड़ा फॉर्मूला बता रखा है, इतना बड़ा डायग्राम बनाने का बता रखा है। चलो कोई बात नहीं, दोबारा बता रहा हूँ, ठीक है?
ठीक है।
तो ये क्वेश्चन तो तुम लोगों के पास है ही। और मैं अब क्या कर रहा, मैं अब क्या कर रहा हूँ, मैं अपना जो है आपके साथ शेयर करता हूँ व्हाइट बोर्ड, ठीक है?
हाँ जी सर।
और उस पर आपको बताता हूँ। माउस कहाँ चला गया अब ये? एक सेकेंड ना। किशन, तुम्हारे यहाँ नेटवर्क नहीं आ रहा है क्या? तो देखो इसमें आ, तुम्हें व्हाइट बोर्ड दिखाई दे रहा है या क्या दिखाई दे रहा है अभी?
व्हाइट बोर्ड दिखाई दे रहा है सर।
ठीक है, तो इसमें एक सवाल है, आ, ये जो सवाल है ये कैसे हैं, क्रम आ, वाले सवाल है, ठीक है? तो इन्हीं की हम बात करते हैं। देखो इसमें होता क्या है बेसिकली कि मान लो कि दस आदमी जो है वो कहीं पर बैठे हुए हैं, ठीक है? अब इसमें कुछ नहीं निकालना होता है, इसमें खाली क्रम निकालना होता है कि क्रम कैसे है, ठीक है? मान लो कि एक आदमी ये है, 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 एक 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 ये है, ठीक है? अभी टोटल कितने आदमी हो गए? एक, दो,
बारह।
ये दो।
बारह आदमी।
बारह आदमी हैं, ठीक है ना? अब देखो इसमें से मान लो कि ये वाला आदमी है, ठीक है? ये दाईं तरफ़ से कौन से नंबर पर है? चौथे नंबर पर।
चौथे।
और इधर से कौन से नंबर पर होगा? गिन लो, नौवे नंबर पर होगा I think
हम्म,
नौवे नंबर पे।
नौवे नौवे नंबर पर है?
यस सर हाँ जी।
हाँ सर।
इसका
तो ये नौवे, इधर से नौवे नंबर पर है और उधर से चौथे नंबर पर है। अगर दाएँ हाथ से बाएँ हाथ की तरफ़ जाएँ तो ये कौन से नंबर पर है? चौथे नंबर पर है। और जब बाएँ हाथ से दाएँ हाथ की ओर को जा रहे हैं तो ये नौवे नंबर पर है। और टोटल कितने लोग हैं इसमें? तेरह लोग हैं।
तेरह
हम्म, बारह।
सॉरी, बारह लोग हैं। तेरह नहीं है, बारह लोग हैं।
बारह बारह
ठीक है ना? तो यहाँ पर हमें नौ और बारह को जोड़ते हैं तो कितना आता है?
सर
बारह इक्कीस
इक्कीस।
इक्कीस कहाँ आता है यार? एक तो मेरा ये मुझे
नहीं नहीं।
नौ होगा ना?
एक तो मुझे अभी टच पैड से
साढ़े नौ इक्कीस तो होता है
इक्कीस ही आएगा।
ग्यारह।
चलो तो देखो एक तरफ़ से ये नौवे नंबर पर है और दूसरे नंबर दूसरी तरफ़ से ये कौन से नंबर पर है? एक एक तरफ़ से ये जो है
चौथे नंबर।
तेरह हो गया टोटल।
सबसे नब्बे नंबर।
हाँ तो एक तरफ़ से अरे यार ये क्या कर रहा है मेरा लिखने वाला? एक तरफ़ से ये नौवे नंबर पर है और दूसरी तरफ़ से ये कौन से नंबर पर है? चौथे नंबर पर है।
चौथा।
और दोनों को हम जोड़ देंगे तो कितना आएगा? थर्टीन आएगा, है ना? तो अब देखो, ऐसे ही मुझसे ये पूछ सकता है या ये कह सकता है वो, ये यहाँ पे नौ और चार को जोड़ के कितना होता है? थर्टीन होता है। एक सेकंड एक सेकंड होल्ड करो जरा हाँ। इसको कनेक्ट करने में थोड़ी दिक्कत है। तो देखो, एक तरफ़ से आ रहा है तुम्हारा क्या? नाइन और दूसरी तरफ़ से तुम्हारा क्या आ रहा है?
फोर।
फोर। और दोनों को अगर हम ऐड करते हैं तो कितना आ रहा है? थर्टीन आ रहा है। पेन मोड में भी ठीक है, तो एक तरफ से हम किस कितने नंबर पर क्या आ रहा है, नौ आ रहा है, और दूसरी तरफ से क्या आ रहा है, चार आ रहा है, और टोटल कितना आ रहा है, तेरह आ रहा है। लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ पर आदमी कितने बैठे हुए हैं, बारह।
बारह।
ये तेरह क्यों आ रहा है? तेरह इसलिए आ रहा है क्योंकि जो ये आदमी जिसको मैंने गोला कर रखा है, ये आदमी जो है दो बार जुड़ रहा है, इधर से भी जुड़ रहा है तभी नौवां हो रहा है।
बारह।
इसे इसके लेफ्ट साइड में अगर हम देखें यहाँ पर तो ये कितने हैं, आठ लोग हैं, और इसे इधर को देखें तो ये तीन लोग हैं। ये चौथा इसलिए हो रहा है इधर साइड से क्योंकि हम चार गिन रहे हैं, और उधर से नौवां इसलिए हो रहा है क्योंकि हम नौ गिन रहे हैं, तो ये आदमी दो बार गिना जा रहा है, इसलिए यहाँ पर तुम्हारा जो आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है, थर्टीन आ रहा है, जबकि हकीकत में कितने लोग बैठे हुए हैं, बारह लोग बैठे हुए हैं।
बारह
तो यहाँ पर इस तरह से हमेशा जो है क्या आता है, एक का अंतर आता है। ठीक है, अब उस ए, हाँ, तो उस एक को हमने कैसे कैसे सॉल्व आउट करना है वही चीज जो है हमें देखनी है।
माइनस
ठीक है, अब देखो, अब यहाँ से क्या होगा कि मान लो हमने इसी सवाल को मैं देखता, मैं बना के दिखा रहा हूँ। अगर आपसे ये पूछे कि एक आदमी जो है वो दाएँ से कौन से नंबर पर है, नौवें नंबर पर है, और वही आदमी जो है लेफ्ट से यानी कि बाएँ से चौथे नंबर पर है, तो इस पंक्ति में कुल कितने लोग बैठे हैं, ये सवाल हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, हमें पता है कि भाई दाएँ से जब जोड़ा था तब भी आदमी जोड़ा था, और बाएँ से जब जोड़ा था तब भी आदमी जोड़ा था, तो इसलिए मैं क्या करूँगा, इन दोनों को जोड़ दूँगा और इसमें से एक माइनस कर दूँगा, तो कितना आएगा, बारह। तो उस पंक्ति में टोटल कितने आदमी बैठे हुए हैं, बारह आदमी बैठे हुए हैं। तो इस तरह से ये सवाल हम लोग बनाते हैं। ठीक है, अब जो तो जो तुम्हारी बुक बुक में जो सवाल है उसी के हिसाब से मैं एक आध सवाल आपको और बता देता हूँ। ठीक है,
सर दसवां क्वेश्चन बता दीजिए इसमें दसवां वाला।
ठीक है, एक सेकेंड, पेज नंबर क्या है बताओगी?
टू एट वन साफ तो नहीं दिख रहा।
टू एट वन है, ठीक है, हाँ मिल गया। क्या कह रहा है, दस लड़कियों लड़कियों की एक पंक्ति में दिव्या बाएँ से अठारहवें नंबर पर बैठी है। ठीक है, तो कोई लड़की यहाँ से जो है बाएँ से जो है वो लड़की कौन से नंबर पर बैठी है, एक सेकेंड, स्क्रीन पे क्या दिख रहा है, व्हाइट बोर्ड दिख रहा है या क्या दिख रहा है?
वाइड
हाँ, मेरी स्क्रीन से व्हाइट बोर्ड जो है हट चुका है, चलो कोई बात नहीं।
व्हाइट बोर्ड दिख रहा है।
ठीक है, अब देखो ये कह रहा है लड़कियों की एक पंक्ति में दिव्या जो है वो बाएँ से अठारहवें स्थान पर बैठी है। क्या कर रहा है यार ये बार बार?
ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये लड़की जो है यहाँ से कोई जो लड़की है वो यहाँ से जो है वो कौन से नंबर पर बैठी है? बाएँ से अठारहवें नंबर पर बैठी है। ठीक है, उसका नाम क्या है? दिव्या है। नम्रता दाएँ से बारहवें नंबर पर बैठी है। अब एक लड़की जो है वो यहाँ से बैठी है। ठीक है, ये यहाँ से कौन से नंबर पर बैठी है? बाएँ नंबर पर, बाईस, बारहवें नंबर पर। ये नम्रता है और ये क्या है? दिव्या है। ठीक है, कह रहा है यदि नम्रता को पाँच स्थान दाएँ प्रतिस्थापित किया जाए तब दिव्या की स्थिति नम्रता के तुरंत दाएँ हो जाती है। तो पंक्ति में कुल कितनी लड़कियाँ हैं? यदि नम्रता को पाँच स्थान दाएँ खिसकाया जाए। अब दोबारा से आपको ये डायग्राम बनाना पड़ेगा। वो कह रहा है नम्रता को क्या किया जाए? पाँच स्थान दाएँ खिसकाया जाए। दायां कहाँ होगा? दायां इधर को होगा। और इसको कितने स्थान दाएँ, कितने स्थान दाएँ खिसकाना है? पाँच स्थान दाएँ खिसकाना है। तो यानी कि ये लड़की जो है जब नम्रता जो है इस साइड से कौन से नंबर पर होगी? सत्रहवें नंबर पर होगी। पाँच स्थान दाएँ खिसकाने का मतलब यही हुआ। समझ में आ रहा है मोहिनी?
हाँ जी सर।
बारहवें नंबर पर थी और पाँच स्थान दाएँ खिसका दिया, तो इधर को पाँच स्थान दाएँ खिसके तो सत्रह नंबर पर हो जाएगा। अब नहीं, इधर को आएगी तो सत्रह नहीं होगा, बल्कि ये क्या हो जाएगा, पाँच घट जाएगा। देखो ऐसे बनाते हैं। एक तो इसमें ड्रॉ करने का थोड़ा आसान नहीं हो पा रहा है। तो क्या है, ये लड़की जो है जो इधर से थी इसका नाम क्या था? दिव्या। और जो इधर से थी इसका नाम क्या था? नम्रता। और ये इधर से कौन से नंबर पर थी? बारहवें नंबर पर। और ये इधर से कौन से, और ये दिव्या कौन से नंबर पर थी?
बारहवीं। अठारहवीं।
अठारहवें नंबर पर थी, बाएँ साइड से ही थी ना। अब ये कह रहे हैं कि इसको जो है, ये जो नम्रता है इसको पाँच स्थान दाएँ खिसका दो। अभी ये बारहवें नंबर पर है, अब पाँच स्थान इधर को खिसकाओगे तो ये कौन से नंबर पर हो जाएगी? अब यहाँ से ग्यारहवें नंबर पर हो जाएगी, फिर दसवें नंबर पर, फिर नौवें नंबर पर, फिर आठवें नंबर पर, फिर सातवें नंबर पर। अब ये यहाँ से कौन से नंबर पर हो जाएगी? सातवें नंबर पर हो जाएगी।
आते हैं।
जब ऐसा होता है तो क्या होता है, कह रहा है ये कह रहा है तब दिव्या की स्थिति नम्रता के तुरंत दाएँ हो जाती है। तब जो दिव्या है वो क्या हो जाती है, नम्रता के तुरंत दाएँ हो जाती है। यानी कि अब जो है यहाँ पर यही दाया है, यहाँ पे कौन आ जाती है, दिव्या, ये दिव्या है, यहाँ पे दिव्या आ जाती है। और दिव्या जो है इस साइड से कौन से नंबर पर है, दिव्या इस साइड से कौन से नंबर पर है, अठारहवें नंबर पर है, वो तो दिया हुआ है आपको, दिया हुआ है। और यहाँ से इस साइड से देखोगे, अगर इस साइड से देखोगे तो इस साइड से देखोगे तो नम्रता यहाँ पर सातवें नंबर पर है, तो ये कौन से नंबर पर होगी, छठे नंबर पर।
हाँ जी। छठवें।
तो अब तुम्हें पता चल गया कि ये जो दिव्या है इस साइड से जो है अठारहवें नंबर पर है और इस साइड से जो है वो छठे नंबर पर है। तो कितने लड़कियाँ होंगी टोटल इसमें,
अठारह
छः माइनस कितना, एक, तो कितना आएगा ये, अठारह और छः कितना होता है, चौबीस, चौबीस में एक गया कितना हुआ, ट्वेंटी थ्री आ रहा है, ट्वेंटी थ्री आ रहा है।
एक एक
हाँ जी। हाँ जी।
तो यही है, इसमें दो तीन जो स्थितियाँ दी है वो अलग अलग बना के देखो। और किसी को कोई सवाल पूछना है इसमें? मोहित बोलो बोलो।
सर सेवनटीन वाला क्वेश्चन नहीं आया मुझे समझ में।
सेवनटीन वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया, ठीक है बनाता हूँ, है ना।
जी सर।
थोड़ा सा इसमें अभी मुझे लिखने की आदत नहीं बनी है, ये जो टच पैड है ना, तो इसलिए थोड़ा सा व्यवधान हो रहा है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
जी सर।
तो इसलिए थोड़ा सा होल्ड करना।
जी सर।
अब जो सत्रहवां नंबर, एक्चुअली इसमें क्या होता है ना, हाथ फिसल रहा है, वो टच वाला है तो उसमें लिखने की अभी प्रॉपर आदत भी नहीं बनी है मेरी। तो अब क्या देखो आगे, सत्रहवां सवाल इसने कहा है, तो कह रहा है लड़कों की एक पंक्ति में रमन दाएँ से सोलहवें नंबर पर बैठा है। जो रमन है वो दाएँ से कौन से नंबर पर बैठा है, सोलहवें नंबर पर बैठा है, ठीक है, यहाँ से दाएँ से, और इसका नाम क्या है, रमन, ठीक है। अब क्या कह रहा है आगे, आगे कह रहा है दीपक बाएँ से सोलहवें स्थान पर है, और जो दीपक है वो क्या है, बाएँ से कौन से नंबर पर है, सोलहवें नंबर पर है ये, और इसका नाम क्या है, दीपक। ठीक हो गया। अब क्या कह रहा है, कह रहा है इन दोनों के बीच उतने ही लड़के हैं जो कुल का एक बटा तीन है।
ठीक है? इन दोनों के बीच में उतने ही लड़के हैं जो कुल का एक बटा तीन है। तो बताएँ इस पंक्ति में, इस, बताएँ कि इस पंक्ति में कुल कितने लड़के हैं। तो यहाँ क्या कह रहा है, यहाँ कुछ लड़के हैं, कुल का एक बटे तीन है, यानी कि कुल अगर एक्स है तो एक्स का एक बटे तीन जो है इनके बीच में बैठे हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो लड़के हैं, ये लड़के एक्स बटे तीन जो है बीच में बैठे हुए हैं। अब टोटल पंक्ति में कितने लड़के हैं ये ये तुमसे पूछ रहा है। तो अब हमें ये पता है कि टोटल बच्चे हमने एक्स मान रखे हैं, तभी तो हमने इसके बीच में एक्स बटे तीन बैठा है। इतना समझ में आया सबको? ये एक्स कहाँ से आया, एक्स बटे तीन कहाँ से आया, समझ में आया?
जी सर।
हाँ जी सर।
ठीक है, आरती तुम्हारे समझ आ रहा है? आरती, ठीक है। अब देखो एक्स बटे तीन तो यहाँ पे बैठे हुए हैं और टोटल कितने थे? एक्स थे, तो बचे कितना? एक्स माइनस एक्स बटे कितना? तीन। समझ आया ये?
Yes sir.
Total x थे और एक्स में से जो है क्या है आपके एक्स बटे तीन तो यहाँ बैठे हुए हैं। तो अगर मैं बचे हुए जो बच्चे निकालूं तो वो कितने होंगे? वो यही तो होंगे, इसको घटा के। अब इन दोनों का हर समान करोगे तो इसको तीन एक्स माइनस एक्स यानी कि कितना होगा? दो एक्स, दो एक्स बटे कितना? तीन। ये बचे हुए बच्चे होंगे, हाँ या ना?
हाँ जी।
यस सर।
ये बचे हुए बच्चे हैं। तो यहाँ पंक्ति में जो बचे हुए हैं, जो इधर है, ये सोलह बच्चे हैं और ये जो सोलह है, ये दोनों जो है इनके अलावा तो हैं दो एक्स बटे एक्स बटे तीन, तीन के अलावा ही तो है सोलह सोलह ये है या नहीं, है या नहीं?
जी सर।
तो यहाँ से मैं क्या
हाँ सर।
जी।
करूंगा, टू एक्स बटे तीन बराबर कितना? सोलह, नहीं सॉरी सोलह दूनी बत्तीस, सोलह इधर के, सोलह ये जोड़े, सोलह ये जोड़े, दाएं तरफ के सोलह और बाएं तरफ के सोलह।
बत्तीस।
तो यहाँ से अब क्या होगा कि जो ये टू है, इस टू से आप इसको काटोगे तो कितनी बार कटेगा ये?
सोलह।
सोलह बार कटेगा। और इस थ्री से सोलह को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? थर्टी नहीं फोर्टी एट।
फोर्टी।
ये किसकी वैल्यू आई है? एक्स। और तुमने कुल बच्चों की छात्र संख्या कितनी, कुल छात्र संख्या तुमने कितनी मानी थी या बच्चों की संख्या तुमने कितनी मानी थी? एक्स मानी थी, है ना?
X.
तो टोटल बच्चों की संख्या एक्स आ गई। एक्स कितनी है?
जी सर।
फोर्टी एट। तो इसका आंसर कितना होगा?
फोर्टी एट।
फोर्टी एट होगा।
Forty eight.
Eight.
समझ में आया?
पीछे जी
Ji sir.
आज हमारे निर्, निर्मल सिंह जी बैठे हैं क्या बीच में?
सर।
एक तो मोहित बोल रहा था, दूसरा कौन बोल रहा था?
सर मैं
मैं माने नाम बताना।
आनंद।
आनंद बोल रहा था, ठीक है, गुड। समझ में आया?
जी सर।
तुम्हें कोई सवाल समझ में नहीं आया इसके अलावा बताओ।
सर ट्वेंटी वाला भी बता दीजिए।
अच्छा ठीक है, बता देता हूँ। ट्वेंटी वाला क्वेश्चन कह रहा है कि छत्तीस विद्यार्थियों की कक्षा में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की दो गुनी है। यदि इस कक्षा में तेरह लड़के सरिता से पहले हैं, जिसका कक्षा में क्रमांक उन्नीसवां है, बताएँ कि सरिता के बाद कितनी लड़कियाँ हैं। ठीक हो गया। छत्तीस विद्यार्थियों की क्या है, ये कक्षा है, और इसमें लड़कियों की संख्या कितनी है? लड़कियों की संख्या, लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की दो गुनी है।
लड़कों की दुगनी।
ठीक है, तो देखो तुम ये मान लो यहाँ पर कि माना जो लड़कियाँ हैं वो कितनी हैं, लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की दो गुनी है। लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या, तो लड़कियों की संख्या तुमने मानी कितना, एक्स। तो यहाँ से बॉयज कितने होंगे, कल्पना समझ में आ रहा है,
Yes sir.
Two x. अब कह रहा है टोटल विद्यार्थी कितने हैं इसमें, छत्तीस विद्यार्थी हैं। तो भाई लड़के और लड़कियों को जोड़ के तो विद्यार्थी बनेंगे, यानी कि दो एक्स और एक्स को जोड़ोगे तो कितना आएगा, तीन एक्स।
Yes sir.
तीन एक्स बराबर कितना होगा, छत्तीस। तो यहाँ से एक्स बराबर कितना होगा, बारह। तीन का भागा दे दोगे। तो यहाँ देखो अब लड़कियों की संख्या कितनी हो गई, यहाँ से, यहाँ से लड़कियों की संख्या हमारी निकल के आ गई, लड़कियाँ हो गई बारह और लड़के हो गए कितने, छत्तीस में से बारह घटा दो कितना आएगा, चौबीस। इतना समझ आया सबके? हाँ ना तो बोल दो।
हाँ जी सर।
Yes sir.
ठीक हो, ठीक हो गया, सबके समझ में आना चाहिए तो कोई बड़ी बात ही नहीं।
Yes sir.
मैंने क्या करा, इसने कहा था कि लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की दो गुनी है, तो मैंने लड़, लड़कियों की संख्या एक्स मान दी और लड़कियों लड़कों की संख्या अपने आप ही क्या हो जाएगी, उसकी दो गुनी दो एक्स हो जाएगी। अब कुल विद्यार्थी छत्तीस थे, तो मैंने क्या करा, लड़कियों की संख्या एक्स को और लड़कों की संख्या दो एक्स को जोड़ दिया, ये कितना आया, तीन एक्स आया। और इधर से उसने दिया हुआ था कितना, छत्तीस। तो मैंने जब तीन एक्स और ती, तीन का भागा छत्तीस में दिया तो कितना आया, बारह। और ये क्या है, एक्स क्या माना था हमने, लड़कियों की संख्या, तो लड़कियों की संख्या हो गई बारह।
और फिर लड़कों की संख्या कितनी हो जाएगी? छत्तीस में से बारह घटा दो तो लड़के आगे कितने हो गए? चौबीस हो गए। अब करो सवाल शुरू। क्या कह रहा है? कक्षा में तेरह लड़के सरिता से पहले ठीक है, देखो ये कक्षा में एक दो तीन करके बच्चे हैं, ठीक है, और यहाँ पे माना सरिता है, ये क्या है? सरिता है। अब ये क्या कह रहा है, जो सरिता है कक्षा में तेरह लड़के सरिता से पहले, जिसका क्रमांक उन्नीसवां है, तो ये सरिता जो है ऊपर से कौन से नंबर पर है? उन्नीसवें नंबर पर है। और इससे पहले यहाँ कितने बच्चे हैं? लड़के कितने हैं? तेरह।
तेरह।
तो तेरह तो लड़के हैं इससे पहले, ठीक है। उसके बाद चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, कितनी लड़कियां हो गई ये? एक, दो, तीन, चार, पांच लड़कियां हो गई, तभी तो ये उन्नीसवीं होगी। सरिता खुद तो उन्नीसवीं है, और उससे पहले कितने हैं? तेरह लड़के हैं, और खुद ये जो है उन्नीसवीं है। तो यहाँ बीच में कितनी लड़कियां और होंगी? पांच लड़कियां और होंगी।
पाँच।
अब ये क्या कह रहा है कि बताएं कि सरिता के बाद कितनी लड़कियां हैं। तो टोटल लड़कियां कितनी थी हमारी? बारह।
बारह।
ठीक। अब पांच लड़कियां ये हैं जो सरिता से पहले हैं, और सरिता खुद में लड़की है, तो छह लड़कियां हो गई। तो सरिता के बाद कितनी लड़कियां हैं?
छः।
बारह में से छह घटा दो, कितनी आई? छह। समझ में आया सबके?
हाँ सर।
Yes sir.
Yes sir.
ठीक, ठीक है। अच्छा, और किसी को कोई सवाल पूछना है? कल्पना, नीलम, भूमिका, भानुप्रिया, किशन है? किशन अभी है भाई? किशन है अभी या भाग चुका है? देख के तो बताओ। मोहित है? किशन है?
चला गया चला गया।
चला गया शायद।
चला गया होगा, पहले ही पता था मुझे। और किसी को कोई सवाल पूछना है? नीरज कर गई थी
नहीं सर नहीं सर।
बनाए सवाल सारे ये
बनी रहे।
बनी रहे हैं? ठीक है, तो आज लास्ट डे है, ये जो तेईस क्वेश्चन है इनको बना लेना है आपने,
ठीक है सर।
ठीक है। इसके बाद जो है कल मैं नेक्स्ट चैप्टर जो है इसी का शुरू करूंगा, क्रम व्यवस्था वाला, जिसमें सर्कुलर और वैसे बैठाना पड़ता है, ठीक है। तो वो वाला चैप्टर मैं शुरू करूंगा, ठीक है ना। तो इतना पूरा कर लो। तो आज के लिए काफी है इतना।
और जिसको वॉइस वॉइस थोड़ी बहुत प्रॉब्लम जो हो रही है मेरे एंड पे वो तो वो प्रॉब्लम जो है एक आध दिन में सॉर्ट आउट हो जाएगी, ठीक है।
यस सर।
वैसे मेरी यहाँ पे मेरा नेटवर्क आजकल सही रह रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, ठीक है, लेकिन फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो वो सही हो जाएगी। और सारे बच्चे जो है वो नोट्स बनाते रहना, मैं मंडे से आपको डेली करंट अफेयर भी दूंगा, ठीक है। और जो उसमें समझाना होगा वो भी समझा दूंगा, और वो क्या कहते हैं आपका जो डेली डोज मिलता था वो भी मिलता रहेगा ग्रुप में एज it is, ठीक है। तो सारे बच्चे जो है वो मतलब इस आपदा को अवसर में बदलो, कम से कम घर में रह के चार पाँच छः घंटे जो है वो पढ़ाई करो। घर से बाहर तो जाना नहीं है आजकल, मार्केट भी बंद है, सब कुछ बंद है, किसी से मिलना नहीं, किसी से जुलना नहीं, तो इसलिए जो है इस समय का फायदा उठाओ सारे लोग, ठीक है।
Yes sir.
ठीक है भाई करगहती जी मौजूद हैं ग्रुप में अभी या चले गए?
ना ना ग्रुप में ही है सर।
अच्छा अच्छा ठीक है, तो चलो फिर कल मिलते हैं, नहीं कल नहीं मंडे को मिलते हैं, ठीक है।
ठीक है सर। ठीक है sir, good night sir.
Night. अब सोएगा या मुझे सुला रहा है?
तो आप सो जाइए सर आप।
ना यार मुझे अभी हल्द्वानी जाना है आज, मुझे मेरी शादी वहाँ मेरे घर में शादी है ना किसी की, तो इसलिए और शादी संडे को है इसलिए एक दिन बच गया मेरा।
अच्छा अच्छा ठीक। ठीक, बढ़िया हो गया सर।
हाँ बढ़िया है, ठीक हो गया, चलो कल मिलते हैं, ठीक है। मैं मीटिंग को एंड कर देता हूँ, एक सेकेंड है।
ठीक है सर।
बाकी धीरे धीरे छोड़ना चाहते हो छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
अरे आनंद,
यस एंड हो गया आनंद आनंद
कैमरा तो ऑन कर जरा अपना। कैमरा तो ऑन कर जरा।
मेरा।